Hello friends, welcome to up to date facts और आप देख रहे हैं UP2DATE Facts का full day news episode. Gujarat high court ने आज गुजरात सरकार के एंटी love jihad एक्ट के कुछ सेक्शंस पर स्टे लगाया है। गुजरात का फ्रीडम ऑफ रिलीजन एक्ट 2021 जबरदस्ती के धर्म परिवर्तन पर रोक लगाता है। हिमाचल प्रदेश सरकार ने राज्य में आने वाले लोगों के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कंपलसरी कर दी है। सरकार ने ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के साथ साथ कोविड नाइन्टीन नेगेटिव सर्टिफिकेट या फिर वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट भी कंपलसरी कर दी है। बॉलीवुड एक्टर पंकज त्रिपाठी को Indian film festival in Melbourne IFFM 2021 के मौका पर डाइवर्सिटी इन सिनेमा अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा। कलकत्ता हाईकोर्ट ने पश्चिम बंगाल असेंबली इलेक्शन 2021 के बाद हुई हिंसा और कत्ल के मामले में सीबीआई को जांच के आदेश दिए हैं। कलकत्ता हाईकोर्ट ने यह भी कहा है कि कत्ल के अलावा दूसरे मामलों के जांच के लिए वेस्ट बंगाल कैडर के सीनियर पुलिस ऑफिसर्स की स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम बनाई जाएगी। बीजेपी हाईकमांड ने नागेंद्र नाथ को बिहार और झारखंड बीजेपी जनरल सेक्रेटरी के पद पर नियुक्त किया है। कर्नाटक के रहने वाले हरीश बंगेरा, जो सऊदी में ब्लास्फेमी और डेरोगेटरी फेसबुक पोस्ट के केस में 20 महीने से जेल में बंद थे, वो आज रिहा होकर भारत पहुंच चुके हैं। उनका कहना था कि उनका अकाउंट हैक किया गया था। केंद्र सरकार ने आयुष्मान भारत स्कीम के तहत इस साल 10 करोड़ आयुष्मान भारत कार्ड्स इशू करने का फैसला किया है। इसी के साथ फ्री हॉस्पिटलाइजेशन बेनिफिट को हर तीन महीने में 50 लाख लोगों तक पहुंचाने का भी फैसला किया है। जूनियर वर्ल्ड रेसलिंग चैंपियनशिप के 92 केजी के कैटेगरी में भारत के पृथ्वी बाला साहेब पाटिल, 74 केजी कैटेगरी में भारत के यश और 125 केजी कैटेगरी में भारत के अनिरुद्ध ने ब्रॉन्ज मेडल हासिल किया है। 61 केजी के कैटेगरी में भारत के रविंद्र ने सिल्वर मेडल हासिल किया है। वो फाइनल में ईरान के रहमान मूसा से हार गए थे। विमेन 76 केजी कैटेगरी में भारत की बिपाशा फाइनल में पहुंची हैं। जम्मू कश्मीर के राजौरी में आज आतंकवादियों के साथ मुठभेड़ में भारतीय सेना के एक जवान जख्मी हो गए। उत्तर प्रदेश सरकार ने यूपी सरकार के सरकारी कर्मचारियों के डियरनेस अलाउंस या डीए को 17% से 28% तक बढ़ा दिया है। इससे 15 लाख सरकारी कर्मचारियों को फायदा होगा। taliban ने आज अफगानिस्तान में ISLAMIc emirate OF AFGHANISTAN बनने का ऐलान किया है। taliban के स्पोक्स पर्सन जबीउल्लाह मुजाहिद ने ये ट्विटर पर अनाउंस किया। अफगानिस्तान के ताजिकिस्तान के एम्बेसडर जहीर अकबर ने पूर्व अफगानिस्तान के प्रेसिडेंट ashraf ghani पर एक सौ उनहत्तर मिलियन डॉलर्स की चोरी का इल्जाम लगाया। इसी के साथ अफगानिस्तान के पंजशेर में आज नॉर्थन अलायंस ने अपना झंडा लहराया है। 1996 में भी नॉर्थन अलायंस taliban के खिलाफ लड़ा था। उस वक्त नॉर्थन अलायंस के लीडर ahmed shah massoud थे। हाइटी देश में 14 अगस्त 2021 को आए जलजले में मरने वालों की तादाद 2189 तक पहुंच गई है। 12,260 लोग जख्मी हुए हैं और 332 लोग अब तक लापता हैं।
चाइनीज कंपनी हुआवे की under arrest chief financial officer Meng Wanzhou के ऊपर चल रही यूएस एक्सट्रेडिशन केस की हियरिंग्स कनाडा में खत्म हुई हैं। मेंग को 2018 में कनाडा में फ्रॉड चार्जेस पर अमरीकी वारंट के तहत अरेस्ट किया गया था। अफगानिस्तान में आज 19 अगस्त को इंडिपेंडेंस डे मनाया जा रहा है। इस मौका पर लोगों ने taliban के खिलाफ जुलूस निकाला। taliban ने इस जुलूस पर फायरिंग की, जिसमें कई लोगों की मौत हो गई। रशिया ने अमरीकी टेक कंपनी गूगल पर 60 लाख रुपए की फाइन लगाई है। ये फाइन बैंड और ऑब्जेक्शनेबल कंटेंट न डिलीट करने पर लगाई गई है। यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ने कहा है कि उसने अफगानिस्तान से अब तक अपने 5000 नागरिकों को सुरक्षित घर पहुंचाया है। यूएसए ने कहा है कि taliban इवैक्यूएशन प्रोसेस में कोई बाधा नहीं डाल रहे और फॉरेनर्स को एयरपोर्ट जाने दे रहे हैं। अफ्रीकी देश नाइगर के तिल्लाबेर इलाके में आज आतंकी हमले में सैंतीस लोगों की मौत हो गई। इन सैंतीस लोगों में तेरह बच्चे भी शामिल हैं। अमेरिकी कंपनी टी मोबाइल के चार करोड़ यूजर्स का सेंसिटिव डेटा आज ऑनलाइन लीक हो गया। इस सेंसिटिव डेटा में driving licence details, family details वगैरह शामिल थे। अफगानिस्तान की राजधानी काबुल के 122 किलोमीटर उत्तर पूर्व में आज 4.5 मैग्नीट्यूड के जलजले के झटके महसूस किए गए। किसी की भी मौत की कोई खबर नहीं है। पाकिस्तान के बहावल नगर में मुहर्रम के जुलूस पर हुए आतंकी हमले में तीन लोगों की मौत हो गई और 50 जख्मी हो गए। अफ्रीकी देश बुर्किना फासो के उत्तरी हिस्से में हुए आतंकवादी हमले में 50 लोगों की मौत हो गई। जर्मनी ने कहा है कि उसने काबुल से 900 जर्मन्स को अपने घर वापस पहुंचाया है। इसी के साथ रशिया ने कहा है कि वो अफगानिस्तान में अपनी आर्मी नहीं भेजेगा और taliban से अच्छे संबंध बनाए रखेगा। भारत की कोरोना अपडेट्स। भारत में पिछले 24 घंटों में कोरोना के छत्तीस हजार चार सौ एक मामले सामने आए और टोटल मामलों की तादाद तीन करोड़ तेईस लाख बाईस हजार दो सौ अट्ठावन हो गई। भारत में पिछले 24 घंटों में उनतालीस हजार एक सौ सत्तावन लोग कोरोना से रिकवर कर गए और टोटल रिकवर होने वालों की तादाद तीन करोड़ पंद्रह लाख पच्चीस हजार अस्सी हो गई। भारत में पिछले 24 घंटों में कोरोना से 530 लोगों की मौत हो गई और टोटल मौतों की तादाद चार लाख तैंतीस हजार उनचास हो गई। भारत में पिछले 24 घंटों में छप्पन लाख छत्तीस हजार तीन सौ छत्तीस लोगों को वैक्सीनेट किया गया और टोटल डोजेस की तादाद छप्पन करोड़ चौंसठ लाख अट्ठासी हजार चार सौ तैंतीस हो गई। भारत में करंट एक्टिव केसेस की तादाद तीन लाख चौंसठ हजार एक सौ उनतीस है। दोस्तों, ये थी आज की फुल डे news. अगर आपको हमारा काम पसंद आ रहा है तो हमारे channel को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि कोई भी नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।